Hello friend, welcome to Stride Science classes. आज हम पढ़ने वाले class tenth bio chapter number one, जिसमें हमारे चैप्टर का नाम है बायो प्रोसेस। हमारा पार्ट ए सत्रह वीडियो होगा। आज का जो हमारा टॉपिक है कि वाष्पोत्सर्जन क्या होता है, मतलब ट्रांसपायरेशन क्या होता है, और आपका जो है कि वाष्पोत्सर्जन का महत्व क्या होते हैं, हमारे दैनिक जीवन में इसका महत्व क्या होता है, या इसके लिए पौधों को क्या लाभ होता है। तो इस चीज़ तो दोस्तों वाष्पोत्सर्जन क्या है और इसके महत्व क्या है। दोस्तों अगर आपको NCERT टॉपिक को बहुत ही आसान भाषाओं में समझना है तो class nine, class ten, class eleven, class twelve सारे क्लासों के लिए मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा। आने वाले दिनों में आपको डेली एक एक वीडियो आपको मिलेंगे NCERT notes का। तो अगर आप इसको अच्छे से समझना चाहते हैं तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर लें और जो भी आपको वीडियो से लाइक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। तो दोस्तों ज़्यादा टाइम आपका गंवाते नहीं हुए मैं आपके टॉपिक पे आता हूँ कि वाष्पोत्सर्जन क्या होता है। दोस्तों है क्या कि देखिए वाष्पोत्सर्जन क्या होता है। दोस्तों आप ये देख रहे हैं एक पेड़ है और इस पेड़ में क्या है दोस्तों, ये बहुत सारे क्या है दोस्तों नीचे जड़ होते हैं, हमको पता है, मतलब मूल जिसको कहते हैं या रूट इंग्लिश में कहा जाता है। अब इसमें जड़ में क्या होता है दोस्तों, एक जाइलम नाम का टिश्यू पाया जाता है, जो कि मैंने आपको पिछले क्लास में बताया। अगर आप वो वीडियो नहीं देखी है तो आप जाकर देख सकते हैं, पार्ट नंबर वो सोलह होगा। तो आपका है क्या जाइलम नाम टिश्यू पाया जाता है। वो जाइलम क्या करता है कि जल को अवशोषित कर कर वो पेड़ के हर एक शाखाओं में पहुंचाता है और ये जो आपका जल है आपका पेड़ के हर एक शाखाओं में जाता है। उसके बाद पौधा जितना फोटोसिंथेसिस क्रिया में यानी प्रकाश संश्लेषण क्रिया में जितना पौधा जल को लेना होता है वो ले लेता है। अब बाकी जो बचता है उसे अपने वायवीय भाग से मतलब बाहरी भाग से पत्तियों के जलवाष्प के रूप में बाहर निकल जाती है। तो इसी घटना को वाष्पोत्सर्जन कहते हैं। यानी कि आपके लिए मैंने एकदम छोटा डिफिनीशन लिया है कि पौधों के वायवीय भाग से जलवाष्प का निकलना वाष्पोत्सर्जन कहलाता है। क्या सुना आपने? पौधों के वायु भाग मतलब पत्तियां वगैरह से, ठीक है दोस्तों, पौधों के वायु भाग से जलवाष्प का निकलना वाष्पोत्सर्जन कहलाता है। आपको याद होगा दोस्तों कि पौधों के वायु भाग से मतलब बाहरी भाग से, पौधों के वायु भाग से जलवाष्प का निकलना वाष्पोत्सर्जन कहलाता है। और जो आपका एक पौधा होता है अपने पेड़ अपने जीवन काल में अपने बाहर का सौ गुना वाष्पोत्सर्जन करता है, वाष्प रूप में उत्सर्जन करता है। मतलब जैसे मान लीजिए कि अगर पौधा आपका कोई सौ के जी का है तो अपने पूरे जीवन काल में वो क्या करेगा, उसमें अपने भार का वो सौ गुना क्या करता है दोस्तों, वाष्पोत्सर्जन करता है। मतलब सौ से सौ से मल्टीपल कर सकते हैं। अब दोस्तों वाष्पोत्सर्जन के महत्व क्या होता है, तो वाष्पोत्सर्जन से आपको पता है कि जब जब ये जो जलवाष्प हैं ऊपर की तरफ जाएंगे तो इनका क्या होगा, जहाँ पर थोड़ा मौसम थोड़ा आर्द्रता होगी तो वहाँ पर इनका संघनन होगा। क्या होगा दोस्तों, संघनन होगा। और संघनन होगी तो इस जलवाष्प के बादल बनेंगे और बादल बनकर फिर थोड़ा मौसम आपका हीट तापमान में परिवर्तन होगी तो फिर ये बादल क्या हो गए, बारिश के रूप में बरसेंगे। मतलब जो पेड़ होते हैं वाष्पोत्सर्जन क्रिया में यानी कि जल चक्र में क्या है दोस्तों, सहायक होते हैं।
तो इसको हम लोग, और जैसे कि एक आपका पेपर में ऑब्जेक्टिव डाटा आता है दोस्तों कि एक जो मक्का का पौधा, देखिए एक मक्का का पौधा है, मक्का का पौधा प्रतिदिन कितना वाष्पोत्सर्जन करता है? दोस्तों तीन से चार लीटर। कितना करता है दोस्तों? तीन से चार लीटर आपका करता है। इसी प्रकार दोस्तों जो सेब होता है वो उस वाष्पोत्सर्जन प्रतिदिन कितना करता है? तो आपका दस से बीस लीटर। कितना करता है दोस्तों सेब का? देखिए शेर का पेड़ है, शेर जो है कितना, सेब जो है, शेर बोला हूँ सॉरी दोस्त, सेब जो है वो कितना करता है? दस से बीस लीटर करता है। अब है दोस्तों वाष्पोत्सर्जन का महत्व क्या है? तो वाष्पोत्सर्जन से पौधों का तापमान बना रहता है। अब दोस्तों तापमान कैसे बना रहेगा? जैसे मान लीजिए दोस्तों है क्या कि पौधा कोई प्लांट है और उस प्लांट का टेम्परेचर ज़्यादा हो गया है, आ, मतलब क्या होता है टेम्परेचर क्या है दोस्तों ज़्यादा हो गया है, तो वहाँ से क्या होगा, वाष्प जब बाहर की तरफ निकलेंगे तो वहाँ का तापमान में क्या होगा, थोड़ा कमी आएगी दोस्तों। क्या होगा दोस्तों, गिरावट आएगा। जब आपके बॉडी से पसीना निकलता है, इसको आप ऐसे समझ सकते हैं, जब आपके बॉडी से पसीना निकलता है और थोड़े भी अगर आपको हवाएं मिलती है बाहर की तरफ तो आपको एकदम ताजगी महसूस होती है। तो वैसे ही पेड़ों के साथ होता है। तो पौधों के तापमान क्या दोस्तों बना रहता है जब आपको वाष्पोत्सर्जन करना। दूसरा दोस्तों जल चक्र बना होता है। जल चक्र का मैंने बताया कि दोस्तों कि पौधों से जलवाष्प जो है वाष्प बाहर निकलता है, उसे वाष्पोत्सर्जन कहते हैं। अब वो जलवाष्प ऊपर जाकर उनका संघनन होगा। क्या होगा दोस्तों, संघनन होगा, और संघनन होगा तो वो क्या बनाएंगे, बादल, और बादल बनेंगे और फिर जब हीटिंग होगी तो क्या होगा दोस्तों, बारिश हो गई। अब बारिश होगी, कोई गड्ढा वड्ढा में एकत्रित होगा, फिर क्या होगा, टेम्परेचर बढ़ेगा तो ये जो जलवाष्प होंगे फिर ये वाष्प के बन के ऊपर की तरफ जाएंगे, फिर ये ऊपर आपका इनका संघनन होगा और फिर ये बादल बनेंगे और फिर बादल से मतलब ये फिर तापमान परिवर्तन के कारण बारिश आपका दोस्तों होगी। आपको कभी, आपको दोस्तों कभी पॉइंट में मैंने आपको बता दूंगा कि बादल कैसे बनते हैं, कैसे बारिश होती है। और दोस्तों पेड़ों की आर्द्रता बनी रहती है। पेड़ों में मतलब आर्द्रता मतलब दोस्तों नमी क्या होती है, बनी रहती है। पानी की जो लेयर है, मात्रा है, वो दोस्तों क्या आता है, वाष्पोत्सर्जन के कारण ही क्या आता है दोस्तों, बना रहता है। क्योंकि वो वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया में क्या करता है, पेड़ जो है जड़ों के माध्यम से जाइलम टिश्यू के द्वारा जल को अवशोषित करता है। और जो वाष्पोत्सर्जन में से मिट्टी के अवशोषण की मदद करता है। ध्यान दीजिए, वाष्पोत्सर्जन मिट्टी से पानी के अवशोषण में क्या करता है दोस्तों, हेल्प करता है, मदद करता है। वाष्पोत्सर्जन क्या करता है, मिट्टी से पानी के अवशोषण में क्या करता है, मदद करता है। मतलब वाष्पोत्सर्जन प्रक्रिया है वो मिट्टी से पानी को क्या करता है, एब्जॉर्ब करता है। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आपको लाइक, वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर करें, और कमेंट दोस्तों रेस्पेक्टफुल करें, ठीक है दोस्तों, ताकि हमें और भी मोटिवेट मिले और आपके लिए अच्छा से बेस्ट बेस्ट कंटेंट लाने का प्रयास करूं और पूरा आपके लिए पूरा जितना NCERT notes होता है सारे के सारे डाल दिया करूं।
दोस्तों, प्राकृतिक पे हमारे पेड़ पौधे की बात कर रहे हैं तो पेड़ पौधे पे एक मैंने शेर कहना चाहूँगा कि प्रकृति का, प्रकृति के अगर हम खिलाफ जा रहे हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन जिस दिन प्रकृति हमारे खिलाफ हो गई ना, उस दिन हमारी आत्मा तो क्या दोस्तों, रूह तक काँप जाएगी। कहने का मतलब यह है दोस्तों कि प्रकृति का बहुत ज़्यादा, प्राकृतिक सामग्रियों का बहुत ज़्यादा संसाधनों का अति दोहन किया जा रहा है। जैसे बहुत सारे पेड़ पौधे को काटे जा रहे हैं, वहाँ पे बहुत सारे फैक्ट्रियाँ लग रही है, बहुत सारे आपका मतलब लकड़ियाँ ऐसे ही काटी जा रही है, उस पर कोई मतलब उसका संरक्षण नहीं किया जा रहा है। तो इसमें आने वाले दिनों में क्या होगा दोस्तों, दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि जो पेड़ पौधे होते हैं हमें वो शुद्ध ऑक्सीजन देते हैं और सी ओ टू को सारे क्या करते हैं, एब्जॉर्ब करते हैं। और आपका पृथ्वी का तापमान आपका है कि आपको पता है कि गैसों के बढ़ने से ही क्या होता है, पृथ्वी का तापमान बढ़ता है, जिससे ग्लोबल वार्मिंग होती है। मतलब आपका है कि जब से पृथ्वी का तापमान कैसे बढ़ता है, तो जब आपका जो कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, अब इस कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा में जैसे वृद्धि होगा तो पृथ्वी के तापमान में ही वृद्धि हो जाएगी और इसी घटना को ग्लोबल वार्मिंग के नाम से भी जाना जाता है। तो दोस्तों, ये आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट कर जरूर बताएं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।